सेलू डारिया में हर्डीन और एकम अब अपनी नई जिन्दिगे की शिरुवात करेंगे ये तो हमने आपको पहले ही बता दिया था इस बड़े हाथसे के बाद एकम एक बड़ा फैसला ले लेगा कि अब वो नहमत के पीछे ये नहमत को याद नहीं करेगा यहाँ पर आपको बताते चले कि अब यहाँ पर सर्टाज को होश आ गया है सर्टाज जो है वो नहमत को अपना दुश्मन समझ रहा है और ऐसे मुसे मारने की कोशिस कर रहा है लेकिन बाद में वही डॉक्टर और नर्स बताएंगे कि अगर यह आपको समय पर लेकर नहीं आती तो आज शायद आप जिन्दा भी नहीं बचते तो वहीं जैसमीन जो है वो पेपर्स लेकर आती है जमीन के पेपर्स लेकर आती है और वो एकम को gift करती है लेकिन एकम कहता है कि मुझे gift किये वे जमीन पर charity नहीं करना है मेरे पास अपना जमीन है मैं उसी पर काम करूंगा आपको बताते चले कि अब ये बात बलराज को बिलकुल भी पसंद नहीं आ रहे थी कि बलराज को वो जमीन चाहिए था अब देखना बड़ा ये दल्चरस को होता है कि अब जब हर्लीन और एकम एक हो रहे हैं दोनों की बॉन्डिंग अच्छी हो रही है तो वहीं अब बलराज और नाज मिलकर कैसे उस जमीन को हर्पेंगे कैसे एकम को मनाएंगे और इधर सर् साज और नहमत कैसे एक दूसरे का अच्छे दोस्त बनेंगे